नमस्कार दोस्तों, राधे राधे, आप सभी का स्वागत है मेरे super lokgeet channel में। दोस्तों आप कैसे हो? I hope आप सब अच्छे होंगे, उम्मीद करते हैं, आशा करते हैं। दोस्तों आज की इस वीडियो में हम आपको बताने वाले हैं कि बेबी बॉय के टाइम पर आप कैसे पता कर सकते हैं, कैसे जान सकते हैं कि अगर आप पेट से और कमर दर्द से ये कौन से महीने से शुरू होता है दर्द होना और किस तरीके का ये दर्द होता है और आप इसको कैसे ठीक कर सकते हैं। दोस्तों सारी जानकारी, सारी इन्फॉर्मेशन आपको मिलेगी, वीडियो को पूरा ही देखें, इसके बिल्कुल भी ना करें। दोस्तों चैनल पर पहली बार है, चैनल को सब्सक्राइब कर साइड में बेल आइकन बटन को प्रेस करें मेरी आने वाली प्रेगनेंसी से रिलेटेड वीडियो का नोटिफिकेशन पाने के लिए। दोस्तों हमारा बेटा बेटी में भेदभाव करना नहीं है, जैसे कि हम हर वीडियो में आपको बोलते हैं। हमारा मतलब वीडियो बनाने का मतलब होता है कि सिर्फ और सिर्फ आप जिज्ञासा और उत्सुकता को कम कर सकते हैं, क्योंकि आपके बहुत सारे कमेंट होते हैं, हमारे जो सब्सक्राइबर हैं उनके कमेंट होते हैं, तो उनको हम वीडियो के थ्रू ही बताते हैं। दोस्तों एक एक कमेंट का रिप्लाई देना हम नहीं मतलब रिप्लाई दे सकते, बहुत इसमें काफ़ी सारे कमेंट हो, किसी को दे दो किसी को नहीं दो, तो फिर काफ़ी सारे कमेंट फिर से आते हैं कि हमें नहीं दिया, हमें नहीं दिया, इसलिए हम वीडियो के थ्रू ही बताते हैं। तो हमारे कुछ सब्सक्राइबर का एक्सपीरियंस है ये। दोस्तों आइए जान लेते हैं इसके बारे में कि आपको पेट में दर्द कौन से महीने से शुरू होगा ताकि आप पता कर सकते हैं। तो दोस्तों किसी किसी को ये फर्स्ट मंथ से ही, जब आपको प्रेगनेंसी होती है उस टाइम से ही आपको ये दर्द होना शुरू हो जाएगा और पूरे नौ महीने तक ही रहेगा जब तक आपकी डिलीवरी नहीं होगी। अगर आपके साथ ऐसा है तो दोस्तों ये बेटा होने की निशानी मानी जाती है। अब बात करते हैं दोस्तों कमर का दर्द। तो कमर का जो दर्द है दोस्तों वो आपको पाँचवें महीने से, क्योंकि पाँचवें महीने से बेबी का वेट थोड़ा बढ़ने लग जाता है और कमर पर जो है आपका भारीपन आ जाता है, तो इसलिए कमर में दर्द होना शुरू हो जाता है। ज़्यादातर ये पाँचवें, छठवें, सातवें, आठवें, नौ महीने यानी कि इन महीनों में ही ज़्यादा होता है। तो दोस्तों अगर आपके भी अगर पाँचवें महीने पर नहीं हो रहा है, पहले मंथ से बिल्कुल भी नहीं हो रहा और आपको पाँचवें महीने पर तक नहीं हो रहा, छठवें महीने से हो रहा, तब भी ये बेटा होने का ही लक्षण माना जाता है। दोस्तों आपको करना क्या है, आपको अगर दर्द कभी ऐसे होता है तो आप उसकी हल्की सी मालिश करें तो आपको थोड़ा सा आराम मिलेगा और पूरा दर्द ये आपका आपके डिलीवरी होने पर ही ठीक होगा। तो दोस्तों पेट का जो दर्द है वो इसलिए होता है, दूसरा कि मतलब जो बच्चे का वेट होता है वो काफ़ी दबाव उसका पड़ता है, तो उस पे उस वजह से भी कई बार पेट का दर्द हो जाता है, लेकिन वो इतना नहीं रहता, वो कभी कभार।